हेलो दोस्तों, तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारी आलू की चटपटी पकौड़ी की रेसिपी, जो झटपट बन करके तैयार होती है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। सर्दी के मौसम में कुछ तला हुआ खाने का मन करता है तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगा सबको। तो चलिए बनाते हैं आलू की पकौड़ी। तो यहाँ पर हमने चार से पाँच मीडियम साइज़ के आलूओं को छील करके इस तरह से चाकू से पतले स्लाइस में कट कर लिया है। यदि आपके पास चिप्स कटर हो तो आप उससे भी कट कर सकते हैं और इनको पानी से एक से दो बार में अच्छे से धो लेंगे। और अब यहाँ पर हम घोल तैयार करेंगे बेसन का। तो यहाँ पर हम नाप करके दो कप बेसन लेंगे और आधा कप लेंगे चावल का आटा, इससे क्रिस्पी बनेगी हमारी पकौड़ी। और आधा चम्मच लेंगे यहाँ पर अजवाइन, चौथाई चम्मच लेंगे जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच लेंगे चाट मसाला और चौथाई चम्मच से कम लेंगे हींग। बेसन की कोई भी आइटम बनाते हैं तो हींग ज़रूर डालते हैं। और एक छोटा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, एक छोटा चम्मच लेंगे काला नमक और आधा छोटा चम्मच लेंगे यहाँ पर सफ़ेद नमक, एक हरी मिर्च को बारीक कट करके लेंगे। और यहाँ पर हम मिला देंगे दो चम्मच सफ़ेद तिल, इससे बहुत ही क्रिस्पी बनेगी हमारी पकौड़ी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो बढ़िया से मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब जिस कप से हमने बेसन नापा था उसी कप से नाप करके पानी लेंगे। तो पहले हम एक कप पानी डाल करके इसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद एक कप पानी और इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि चावल का आटा डाला है तो ये पानी काफ़ी एब्जॉर्ब करता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके मिक्स कर लें। तो यहाँ पर हमने टोटल दो कप पानी ऐड किया है और बढ़िया से इसको हमने मिक्स कर लिया है। और अब इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेना है, जिससे कि ये हल्का सा फ्लफी हो जाए। तो इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है और इसमें अब हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया, एक छोटा चम्मच डाल देंगे ऑयल और बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। जितना फ्लफी होगा बेसन, हमारी जो पकौड़ियाँ हैं बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी और ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करेंगी। तो ये देखिए बढ़िया से हमने मिक्स कर लिया है। इसको हमें इतना गाढ़ा रखना है, इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है। इस तरह से बैटर बना करके तैयार कर लेना है। तो चलिए पकौड़ियाँ फ्राई कर लेते हैं। कटे हुए आलूओं को हम इस तरह से इसमें डाल देंगे और एक एक स्लाइस को उठा करके गरम ऑयल में डालते जाएंगे। तो ऑयल को हमने पहले ही अच्छे से गरम कर लिया है। हाई फ्लेम पर हमें इन्हें फ्राई करना है। तो बढ़िया से ऑयल को गरम कर लें पहले और फ्लेम को हाई रखें और जितनी पकौड़ियाँ ऑयल में आ जाएं उतनी हम डाल देंगे एक बार में। और इनको हमें तुरंत टच नहीं करना है, एक मिनट के बाद ही टच करना है। तो ये देखिए एक मिनट के बाद इस तरह से हम इनको पलट लेंगे और बढ़िया से इन्हें हमें सेक लेना है। बहुत ही क्रिस्पी बनती हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मसालेदार एकदम चटपटी पकौड़ियाँ बन करके तैयार होंगी। तो ये देखिए बढ़िया से क्रिस्पी हो गई हैं, अच्छे से सिक गई हैं। इनको हम ऑयल से निकाल लेते हैं और बाकी पकौड़ियाँ भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो ये लीजिए बन करके तैयार हो गई हैं हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी गर्मा गर्म क्रिस्पी आलू की पकौड़ियाँ। बहुत ही झटपट बन करके तैयार होती हैं। सर्दी और बरसात के मौसम में ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और इनको बनाना भी बहुत आसान है।
आप देख सकते हैं देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है, एकदम क्रिस्पी बनी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगी। तो आपको इन पकौड़ियों की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.